नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल GK REVOLUTION में। हमारी HISTORY की जो महत्वपूर्ण सीरीज़ चल रही थी सुपर थर्टी क्वेश्चंस की, उसका भाग दो है। ठीक है फ्रेंड्स, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चंस हैं, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है किसी भी एग्जाम के लिए। चलिए इसको शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा आज का, दीन इलाही धर्म का मुख्य पुरोहित कौन था? तो देखिए, दीन इलाही धर्म की स्थापना पंद्रह सौ बयासी में अकबर के द्वारा की गई थी और इसका जो मुख्य पुरोहित था वह अकबर स्वयं था। अगला क्वेश्चन है, गुलाब से इत्र निकालने की विधि किसने खोजी थी? तो गुलाब से इत्र यानी कि जो परफ्यूम होता है उसे निकालने की विधि असमत बेगम ने खोजी थी। ठीक है फ्रेंड्स, असमत बेगम कौन थी? ये नूर जहाँ की माँ थी। ठीक है, नूर जहाँ यानी कि मेहरुनिसा, जिससे जहांगीर ने शादी की थी। तो मेहरुनिसा का जो नूर जहाँ थी उसका वास्तविक नाम था मेहरुनिसा और उसकी माँ का नाम था असमत बेगम, जिसने गुलाब से इत्र निकालने की विधि खोज की थी। औरंगजेब के गुरु का क्या नाम था? तो औरंगजेब के गुरु का नाम था मीर मोहम्मद हकीम। ठीक है फ्रेंड्स, ये औरंगजेब के गुरु का नाम था। अगला है, किस बंदोबस्त को टोडरमल बंदोबस्त भी कहा जाता है? तो जो ये दहसाला बंदोबस्त था इसको टोडरमल बंदोबस्त भी कहते हैं। टोडरमल एक बहुत ही फेमस प्रसिद्ध एक राजस्व अधिकारी था अकबर के काल का। ठीक है फ्रेंड्स, और इसने शेर शाह सूरी के टाइम पर भी ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण पद पर था। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, अगर इसकी बात करें हम इसकी कर व्यवस्था की बात करें तो इसने भूमि को चार भागों में बांट दिया था। जैसे पोलज में बांट दिया था, ठीक है, परती में बांट दिया था, ठीक है, पोलज में बांटा, फिर परती में बांटा, ठीक है फ्रेंड्स, फिर चाचर में बांटा इसने, और अंत में बंजर में। तो पोलज वो होती थी जहाँ पर हर साल में दो बार फसल हो रही है, परती में एक दो साल में एक बार, और चाचर में तीन चार साल में एक बार, और बंजर तो जो बंजर है। तो वो उस बंदोबस्त को कहा गया था टोडरमल बंदोबस्त, और जिसे दहसाला बंदोबस्त भी कहते हैं। कब किया गया था ये भी पूछ लेता है, तो बंदोबस्त यह किया गया था पंद्रह सौ अस्सी में। शिवाजी की कर व्यवस्था किस पर आधारित थी? तो शिवाजी की जो कर व्यवस्था थी वह मलिक अंबर की कर व्यवस्था पर आधारित थी। बंगाल का विभाजन किसने, बंगाल की स्थापना किसने की थी? तो बंगाल का जो स्थापना की थी, बंगाल पहले मुगलों के अधीन था, लेकिन स्वतंत्र बंगाल की स्थापना मुर्शिद कुली खान ने की थी। वर्ष सोलह सौ बहत्तर में कहाँ के सुल्तान ने अंग्रेज़ों के लिए सुनहरा फरमान जारी किया था? तो जो गोलकुंडा के सुल्तान थे उन्होंने अंग्रेज़ों के लिए उस समय गोल्डन फरमान यानी कि सुनहरा फरमान जारी किया था, जिसके अधीन अंग्रेज़ पाँच सौ पैगोड़ा वार्षिक देकर उनके जो बंदरगाह थे गोलकुंडा राज्य के, उनको इस्तेमाल कर सकते थे।
अगला है, किस युद्ध में हार के साथ ही भारत में फ्रांसीसी शक्ति का पतन हो गया था? तो वांडीवास का युद्ध हुआ था जब 1760 में, उस युद्ध में अंग्रेज़ों ने फ्रांस को हराकर फ्रांसीसी शक्ति को पूरी तरीके से ख़त्म कर दिया था। ठीक है, इस युद्ध में जो अंग्रेज़ों का जो सेनापति था वह था आयर कूट। ठीक है फ्रेंड्स, सर थॉमस आयर कूट। इससे पहले एक वर्ष पहले 59 में, 1759 में वेदरा का युद्ध हुआ था, जिसमें जो डच थे उनका पतन हुआ था। अगला क्वेश्चन है, अमृतसर की संधि महाराजा रणजीत सिंह व किसके मध्य में हुई थी? तो अमृतसर की जो संधि हुई थी यह महाराजा रणजीत सिंह और चार्ल्स मेटकाफे के बीच में हुई थी 1809 में। ठीक है, हुई यह पंजाब राज्य जो ये था अमृतसर, ये रणजीत सिंह का जो राज्य था और अंग्रेज़ों के मध्य हुई थी। अंग्रेज़ों की तरफ से चार्ल्स मेटकाफे ने इस पर हस्ताक्षर किए थे। ठीक है फ्रेंड्स, अगर महाराजा रणजीत सिंह की बात करें तो इनकी राजधानी लाहौर थी और इनको महाराजा की उपाधि जमात एक व्यक्ति के नाम था उसने दी थी। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, वारन हेस्टिंग पर किसके द्वारा महाभियोग लगाया गया था? तो वारन हेस्टिंग पर बर्क के द्वारा महाभियोग लगाया गया था सर अठारह सत्रह सौ पिचासी में। ठीक है फ्रेंड्स, सत्रह सौ चौरासी में पिट्स इंडिया एक्ट के विरोध में वारन हेस्टिंग ने इस्तीफा दे दिया था और जब वो लंदन गया पिचासी में तो उस पर महाभियोग लगाया गया था बर्क के द्वारा, जहां से सत्रह सौ पचानवे में 10 साल बाद उसको इससे पूरी तरीके से बरी कर दिया गया था। अगला है, कलकत्ता से दिल्ली तक ग्रैंड ट्रंक रोड की मरम्मत किसने करवाई थी? तो जीटी रोड जो थी जिसका निर्माण शेर शाह सूरी ने करवाया था, इसको ऑकलैंड, लॉर्ड ऑकलैंड जिनका कार्यकाल 1836 से 42 था, इसने इस रोड की मरम्मत करवाई थी। ठीक है फ्रेंड्स, एक और इससे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है कि किसके शासनकाल में जो भारतीय छात्र थे उनको डॉक्टर की शिक्षा के लिए विदेश जाने की अनुमति मिली थी, वह भी लॉर्ड ऑकलैंड के ही टाइम पर हुआ था। ठीक है, और इसके काल की एक और फेमस घटना जो थी वो थी पहला जो आंग्ल अफगान युद्ध था वो भी इसी के काल में हुआ था। अगला है, भूटान ने किस वर्ष ब्रिटिश साम्राज्य पर आक्रमण किया था? तो भूटान ने 1865 में ब्रिटिश साम्राज्य पर आक्रमण किया था। ठीक है फ्रेंड्स, उस वक्त वायसराय भारत का कौन था? लॉर्ड लॉरेंस। ठीक है फ्रेंड्स, लॉर्ड लॉरेंस उस वक्त भारत का वायसराय था। और इसी के टाइम पर 1865 में ही सर्वप्रथम भारत और यूरोप के बीच टेलीग्राफ सेवा शुरू की गई थी। ठीक है, तो वह भी किसके टाइम पर शुरू की गई थी? लॉर्ड लॉरेंस के टाइम पर 1865 में ही। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारा, किसके शासनकाल में भारत में पुरातत्व विभाग की स्थापना हुई थी? तो भारत में पुरातत्व विभाग की स्थापना 1905 में लॉर्ड कर्जन के टाइम पर हुई थी, ठीक है। और वो 1905 में नहीं, उन्नीस सौ, हाँ, 1905 में लॉर्ड कर्जन के टाइम पर हुई थी। कहीं कहीं पर 1904 भी है इसका है, ठीक है फ्रेंड्स, तो 1904 भी आप इसको बोल सकते हैं, हुई थी। लॉर्ड कर्जन के ही टाइम पर सिंचाई आयोग की स्थापना हुई थी, ठीक है, जिसके अध्यक्ष कौन थे? सर कॉलिन स्कॉट मैनक्रीफ, ठीक है। सिंचाई आयोग बना। रेल आयोग बना था थॉमस रॉबर्टसन के अध्यक्षता में। ऐसे ही पुलिस आयोग बना था एंड्रयू फ्रेजर के अध्यक्षता में, ठीक है। ये सारे आयोग लॉर्ड कर्जन के टाइम पर बने थे। विश्वविद्यालय आयोग बना था टॉम थॉमस रेले के नाम उसके अध्यक्षता में, ठीक है फ्रेंड्स। और अकाल आयोग एंटोनी मैकडोनल्ड के अध्यक्षता में बनाया गया था, ठीक है फ्रेंड्स। ये सारे जो आयोग थे यह लॉर्ड कर्जन के शासनकाल में बनाए गए थे। सांप्रदायिक पंचाट की घोषणा किसने की थी? तो सांप्रदायिक पंचाट जो थी इसकी घोषणा रैमजे मैकडोनल्ड, जो कि उस वक्त ब्रिटिश प्रधानमंत्री थे, उन्होंने की थी 16 अगस्त 1932 में, ठीक है फ्रेंड्स। और 1932 में ही पूना समझौता भी होता है, ठीक है फ्रेंड्स। इसी, इसी जो सांप्रदायिक पंचाट थी इसी का नतीजा था पूना पैक्ट। अगला है पागलपंथी विद्रोह कहाँ हुआ था? तो पागलपंथी विद्रोह यह आसाम में हुआ था, ठीक है। इसका जो नेता था वह था टीपू, ठीक है फ्रेंड्स, एक स्थानीय नेता था वहाँ का टीपू, उसे पागलपंथी विद्रोह का नेता माना जाता है। दूसरे जो आसाम में जो विद्रोह चले थे उनमें फेमस था एक अहोम विद्रोह, ठीक है फ्रेंड्स, अहोम विद्रोह ये कब चला था? 1828 में चला था, ये भी आसाम में चला था। और खासी विद्रोह ये भी आसाम में चला था, जिसका नेता तीरथ सिंह थे, और 1833 में ये खासी विद्रोह भी चला था। अगला है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में फैजाबाद में किसने नेतृत्व किया था? तो अठारह सौ सत्तावन की जब क्रांति चल रही थी उस वक्त फैजाबाद में मौलवी अहमदुल्ला ने आंदोलन का नेतृत्व किया था, जबकि यहाँ पर उनके सामने जो ब्रिटिश अधिकारी था वह था कर्नल नील, ठीक है फ्रेंड्स, कर्नल नील ने यहाँ विद्रोह को दबाया था। अभिनव भारत संस्था के संस्थापक कौन थे? तो अभिनव भारत संस्था के संस्थापक थे वी डी सावरकर। 1904 में इन्होंने इसकी स्थापना करी थी। कहाँ की थी? महाराष्ट्र में की थी, ठीक है फ्रेंड्स। और इसी संस्था के एक व्यक्ति थे V P Bapat, V P Bapat इसी संस्था के एक व्यक्ति थे जो कि बम बनाने के लिए विदेश गए थे। गांधी जी द्वारा खेड़ा में कर नहीं आंदोलन कब चलाया गया था? तो गांधी जी के द्वारा खेड़ा में कर नहीं आंदोलन 1918 में चलाया गया था। खेड़ा कहाँ पड़ता है? गुजरात में, ठीक है फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन है, गोलमेज सम्मेलनों के दौरान ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन था? तो जो तीनों गोलमेज सम्मेलन हुए थे उन तीनों के दौरान जो अंग्रेज प्रधानमंत्री था वह था रैमजे मैकडोनल्ड, ठीक है फ्रेंड्स। रैमजे मैकडोनल्ड उस वक्त ब्रिटिश प्रधानमंत्री थे। पहला सम्मेलन की बात करें तो वह 1930 में होता है, ठीक है फ्रेंड्स। दूसरा सम्मेलन कब होता है?
1931 में और तीसरा 1932 में। अगला क्वेश्चन है, नौसेना विद्रोह किस वर्ष हुआ था? नौसेना विद्रोह 1946 में बॉम्बे में हुआ था, आईएनएस तलवार में, ठीक है। इसमें जो प्रमुख मांग थी सैनिकों की वह यही थी कि जो अंग्रेज सैनिक हैं और जो भारतीय सैनिक हैं उनके बीच भेदभाव ना किया जाए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, गोपाल कृष्ण गोखले के गुरु कौन थे? तो गोपाल कृष्ण गोखले के गुरु थे एम जी रनाडे, ठीक है फ्रेंड्स। और गोपाल कृष्ण गुरु किसके गुरु थे? गोपाल कृष्ण गोखले ये महात्मा गांधी जी के गुरु थे और इनके गुरु थे एम जी रनाडे। अगला क्वेश्चन है, दयानंद सरस्वती का मूल नाम क्या था या बचपन का नाम क्या था? तो इनके बचपन का नाम था मूल शंकर। अगला है, सर्वप्रथम पाकिस्तान की मांग किस वर्ष रखी गई थी? तो पाकिस्तान की सर्वप्रथम मांग 1940 में 24 मार्च को रखी गई थी, ठीक है। लाहौर अधिवेशन हुआ था, ठीक है, मुस्लिम लीग का जो लाहौर अधिवेशन हुआ था 1940 में, वहाँ पर सर्वप्रथम पाकिस्तान की मांग रखी गई थी। अगला है, जय जगत का नारा किसने दिया था? तो जय जगत का नारा विनोबा भावे ने दिया था। भारत भारती के लेखक कौन थे? तो भारत भारती एक फेमस प्रसिद्ध कृति है, इसके लेखक थे मैथिली शरण गुप्त। अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पचासवां होगा, यहाँ पर पचासवां अधिवेशन कब और कहाँ हुआ था? ठीक है, यह प्रथम नहीं होगा, यहाँ पर पचासवां होगा। तो पचासवां अधिवेशन कब और कहाँ हुआ था? ये हुआ था आपका लखनऊ में हुआ था 1936 में, ठीक है, और नेहरू ने इसकी अध्यक्षता की थी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा, रस्त गोफ्तार पत्रिका के संपादक कौन थे? तो रस्त गोफ्तार पत्रिका के जो संपादक थे वो थे Dadabhai Naoroji. Native marriage act कब पारित हुआ था? तो नेटिव मैरिज एक्ट 1872 में नॉर्थ ब्रुक उस समय भारत के वाइसराय थे, उनके शासनकाल में पारित हुआ था। अगला है, पुनर्जागरण का अग्रदूत किसे माना जाता है? तो पुनर्जागरण का अग्रदूत माना जाता है दांते को, जो कि इटली के फ्लोरेंस नगर से संबंधित है, इसलिए फ्लोरेंस नगर को वहाँ ये पुनर्जागरण का निवास या उद्गम स्थल भी बोला जाता है, ठीक है फ्रेंड। दांते जो कि इटली का एक प्रसिद्ध कवि था। अगला है, मनुष्यों की समानता एवं मौलिक अधिकारों की घोषणा करने वाला प्रथम देश कौन था? तो यह घोषणा सर्वप्रथम अमेरिका के द्वारा की गई थी, ठीक है फ्रेंड्स। तो यह थे हमारे आज के इंपॉर्टेंट तीस क्वेश्चन HISTORY से रिलेटेड, बहुत ही महत्वपूर्ण। तो अगर आपने इस वीडियो को लाइक पसंद आता है, इस वीडियो को आप लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you friends.